नमस्ते दोस्तों, पिछले क्लास में हम लोग देखे थे ग्राउंड टू ग्राउंड प्रोजेक्शंस। आज की क्लास में देखने वाले हैं प्रोजेक्शन फ्रॉम certain height. मतलब मान लीजिए कोई एक projectile है मेरे पास, उसको कुछ हाइट से थ्रो करते हैं तो क्या होगा। तो मान लीजिए ये आपका ग्राउंड है और इससे at a height of h आपके पास एक projectile है, कोई एक पार्टिकल है। अब आपको इसको थ्रो करना है तो आप कैसे कैसे थ्रो कर सकते हो। केस वन में आप थ्रो कर सकते हो इधर की ओर कुछ, पहला। केस टू में आप इधर की ओर थ्रो कर सकते हो भाई, और केस थ्री में आप सीधा नीचे की ओर थ्रो कर सकते हो। मतलब तीन, तीन तरीके से आप इसको थ्रो कर सकते हो। तो आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं इसके मोशन के बारे में। हम लोग किसी एक केस को पढ़ेंगे, उसके रिजल्ट के बेस पे बाकी दो केस को स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले केस वन से ही। तो इसको पढ़ने से पहले हम लोग कुछ कंसिडर करके चलते हैं कि इसके मोशन को स्टडी करने से पहले जो सबसे पहला होता है यार, acceleration due to gravity constant मान के चलते हैं, जैसे कि पहले projectile में भी हम लोग किए थे पहला। दूसरा, एयर रेसिस्टेंस को कंसीडर नहीं करते हैं। तीसरी चीजें जो इसमें एडिशनल होती है वो क्या है भाई, वैसे तो उसमें भी थी कि जहां से मैं थ्रो कर रहा हूं इसको मैं ऑरिजिन मान के चलता हूं, थ्रोइंग पॉइंट को आप ऑरिजिन मान के चलते हो पहला। दूसरा, इस लाइन को जो लाइन पैरेलल टू ग्राउंड है इसे आप रेफरेंस लाइन मान के चलते हो, रेफरेंस लाइन। अब ये मानने के पीछे का लॉजिक क्या है, इसके पीछे का सिंपल सा है कि ये चीजें मेरे लिए आसान कर देगी, ये चीजें मेरे लिए कैलकुलेशन आसान कर देगी। दूसरी बात है। तीसरी बात है भाई, अगर मैं ऊपर की ओर थ्रो कर रहा हूं तो जितना एंगल सबटेंड कर रहा है मैं उस एंगल को पॉजिटिव थीटा मान के चल रहा हूं। वो एंगल क्या है मेरा, पॉजिटिव थीटा, ठीक है भाई। अब इस लाइन से ऊपर की जो भी डिस्टेंस होगी उसे मैं पॉजिटिव मानूंगा और इस लाइन से नीचे की ओर जो डिस्टेंस होगी उसे निगेटिव मानूंगा। ये चीजें मैं कंसीडर करके चल रहा हूं, किस लिए, क्योंकि मेरा कैलकुलेशन आसान हो जाए, मुझे पढ़ने में आसान हो जाए, ठीक है भाई। अब स्टार्ट करते हैं। अब मुझे बताओ कि जब आप इस पार्टिकल को you velocity से थ्रो किए होगे, you velocity से आप थ्रो किए at an angle of theta from the horizontal, that is our considered horizontals, तो क्या होगी, ये पार्टिकल कुछ इस तरीके से जाएगी, इस तरीके से जाएगी, फिर ये नीचे आके गिरेगी। एट the end गिरना तो इसे नीचे ही है, यहाँ पे गिरेगी, यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कुछ v रहेगी, यही चीजें होगी भाई। अब मुझे बताओ यार, जब ये ऊपर जा रही होगी तो हम इतना तो कर सकते हैं कि सर ये तब तक ऊपर जाएगी जब तक ऊपर की ओर इसकी कोई एक वेलोसिटी रहेगी। तो सबसे पहले डिफाइन कर लेते हैं कि इनिशियल वेलोसिटी इसकी हॉरिजॉन्टल क्या रहेगी। इनिशियल वेलोसिटी इसकी हॉरिजॉन्टल you cos theta रहेगी और वर्टिकल वेलोसिटी U sine theta. तो यहां से मैं एक चीज कह सकता हूं कि जब तक u sine theta positive रहेगी सर, तब तक के पार्टिकल ऊपर की ओर जाएगा। जैसे ही u sine theta zero हो जाएगी, ये पार्टिकल वहां पे रुक जाएगा और फिर से नीचे की ओर आना चालू कर देगा। तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जिस पॉइंट पे पार्टिकल की velocity u sine theta zero हो गई होगी, यानी u y component of velocity zero हो गई होगी, सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी रहेगी, vx रहेगी। इस वाले पॉइंट को हम क्या कहते हैं? मैक्सिमम हाइट, एच मैक्सिमम। ठीक है भाई। अब ये पार्टिकल यहां से यहां आने में जो टाइम लिया होगा उस टाइम को क्या कहते हैं? टाइम ऑफ फ्लाइट। और यहां से यहां तक के distance, that is horizontal distance. Horizontal distance को हम क्या कहते हैं? Range of the particle, range of particles. ठीक है भाई, एक एक करके हम सारे के सारे चीज को पढ़ेंगे, क्या वैल्यू आएगी, कितनी आएगी, सारी की सारी चीजें। और जितने वेलोसिटी से स्ट्राइक कर रहा होगा इसको हम क्या कहेंगे? स्ट्राइकिंग वेलोसिटी। ठीक है दोस्त, चलिए बस स्टार्ट करते हैं एक एक करके। उससे पहले हम क्या करते हैं, उससे पहले एक टेबल बनाते हैं, जैसा हम कन्वेंशनली, कन्वेंशनली बनाते आए हैं। एक एक्स का बनाएंगे और एक वाई का बनाएंगे। ठीक है, अब मुझे अगर ux लिखना रहा तो आप ux क्या बताओगे? ux हो जाएगा आपका u cos theta. आपको भी ये टेबल जरूर बनाना है, टेबल बना लेने से मेरे लिए चीजें एकदम आसान सी हो जाएगी। Uy बताओ अब आप, u sin theta. ठीक है, अब मुझे बताओ acceleration along x axis zero, कुछ है ही नहीं, acceleration along x axis zero है। एक्सेलरेशन अलोंग वाई एक्सिस बताइए। अब जैसे कि हम कंसीडर किए हैं कि ऊपर की ओर पॉजिटिव लेंगे तो नीचे की ओर मुझे निगेटिव लेनी पड़ेगी, और एक्सेलरेशन हमेशा मेरा नीचे की ओर ही होगा, तो इसको हम क्या मानेंगे? माइनस जी। ठीक है भाई, अब मुझे बताओ S initial that is displacement along x axis क्या है? अगर ऑरिजिन पे है तो ऑरिजिन जीरो। एस इनिशियल इस केस में क्या हो जाएगा? इसका भी जीरो है भाई, तो जीरो। एस फाइनल क्या होगा यार? फाइनल पोजीशन इसका क्या है? आर, तो आप आर लिखोगे। इसका फाइनल पोजीशन क्या है? पहले जीरो पे था, फिर एच नीचे की ओर आ गया, तो पॉजिटिव लेना है या निगेटिव लेना है? ऊपर की ओर पॉजिटिव लिया है तो नीचे की ओर आप निगेटिव लोगे, तो इस फाइनल आप क्या लिखोगे? Minus H. मतलब पार्टिकल की पोजीशन क्या है after time t, time of flight, R and minus H. ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगी मेरी? आर कॉमा माइनस एच। ठीक है भाई, यहां तक तो हम अपना टेबल बना लिए। अब पढ़ना चालू करते हैं जो मेन बातें हैं। सबसे पहला क्या है हमारा, इसमें जो सबसे पहला है आपका यार टाइम ऑफ फ्लाइट, सबसे पहला क्वेश्चन उसी से आता है। सबसे पहला क्या है? टाइम ऑफ flight. अब मुझे बताओ टाइम ऑफ फ्लाइट निकालोगे कैसे? तो टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने के लिए हम वर्टिकल मोशन को स्टडी करते हैं। जब आप वर्टिकल मोशन को स्टडी करोगे तो फिर मुझे बताओ पार्टिकल यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक गया, आपके पास एस वाई पता है, S Y delta S Y आप लिख लो, minus H, displacement along Y axis minus H है, ठीक है। आपके पास और क्या पता है? आपको पता है यू वाई, यू वाई क्या है आपको, यू साइन थीटा, टेबल में से देख लो यू साइन थीटा। और क्या पता है, ए वाई पता है, ए वाई कितना है, माइनस जी, ठीक है भाई। तो मैं एक इक्वेशन यूज कर सकता हूँ क्या कि S is equal to U Y T plus half A Y T square. आसानी से हम लोग ये इक्वेशन यूज कर सकते हैं। यहाँ से आपकी वैल्यू क्या आएगी, minus H is equal to U sine theta into T plus half minus G T square, यानी G T square minus two U sine theta into T minus two H is equal to zero. ये टाइम मेरा यहाँ क्वाड्रेटिक के फॉर्म में आ रहा है, तो जब हम इसे सोल्व करेंगे तो मुझे टाइम क्या आएगा, T is equal to two U sine theta, T is equal to two U sine theta plus minus root under four U square sine square theta plus eight G H by two G. एक मेरा फॉर्म किसी फॉर्म में आ रहा है, जैसे ही मेरा थीटा का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे, एच का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो मुझे इजीली टाइम ऑफ फ्लाइट मिल जाएगी। ये तो मेरा टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया यार, किस पे डिपेंडेंट है, थीटा पे डिपेंड है और एच पे डिपेंड है, ठीक है, पहला। दूसरा, अब अगर आपसे एच मैक्सिमम पूछा जाए कि मैक्सिमम हाइट क्या होगा, तो दो टर्म आ सकती है। पहला, maximum height from the ground, मतलब इस पार्टिकल को यहां से यहां तक के मैक्सिमम हाइट क्या होगा, एच मैक्सिमम, एक ये पूछा जा सक-, जा सकता है आपसे। दूसरा, maximum height from the projectile, from the projectile who is going to throw the project, from that one point, from where the projectile thrown, यानी इस वाले हाइट के बारे में पूछा जा सकता है। तो अगर इस वाले हाइट के बारे में पूछेगा तो भी आप निकाल ले सकते हो, इस वाले हाइट के बारे में पूछेगा तो भी आप एच मैक्सिमम निकाल के इसमें एच ऐड कर दोगे तो आसानी से आ जाएगी। तो इसमें एच मैक्सिमम फ्रॉम ग्राउंड निकालते हैं, H maximum that is maximum height from ground. कैसे निकालिएगा यार, H maximum will be capital H plus H max. हाँ मुझे बताओ यार, अगर मैं इस projectile को स्टडी करूं भाई, यहां से यहां तक, इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट तक मैं कह सकता हूं क्या कि मेरा projectile जो है सर वो बिल्कुल 100% projectile ऑन ग्राउंड जैसा वर्क कर रहा है, projectile ऑन ग्राउंड जैसा ट्रीट कर सकते हैं हम इसको, आसानी से कर सकते हैं। उस केस में एच मैक्स आप कैसे निकालोगे? उस केस में आप निकालोगे h plus h max is equal to u y square upon two a y. फिर आपकी क्या वैल्यू आ जाएगी, h plus u sine theta whole square by two g. ये क्या आती है भाई मेरा एच मैक्सिमम, ये क्या आती है H maximum, maximum height from ground. अगर maximum height from the reference point पूछा जाता है, रेफरेंस लाइन पूछा जाता है, तो सिंपल सा हो जाता आपका u sine theta whole square upon two g. यहां तक तो ठीक है। अब इसमें तीसरा आते हैं यार, जो पूछा जाता है वो क्या पूछा जाता है, रेंज क्या होगा, पार्टिकल ग्राउंड के अलोंग द ग्राउंड कितना मूव करेगी, रेंज ऑफ पार्टिकल, रेंज, यही रेंज है। ये रेंज मतलब अलोंग एक्स एक्सिस कितना मूव की है। तो अगर मुझे अलोंग एक्स एक्सिस मूव करने के लिए निकालना रहा तो मैं क्या लिखूंगा, S x U t plus half a x t square. ठीक है भाई, यहाँ यू एक्स क्या है, velocity along x axis, a x क्या है, acceleration along x axis, t क्या है, टाइम ऑफ फ्लाइट। आ रही है बात समझ? अब आप वैल्यू सब्स्टिट्यूट करिए तो आप क्या लिखोगे, S x is equal to u cos theta into t plus half into zero into t square going to be zero, that is S x is equal to u cos theta into t, that is range is equal to u cos theta into t. आ रही है बात समझ? ये सबको आप मार्क करते चलेगा, इसका हम लोग यूज करने वाले हैं केस टू और केस थ्री में। ये मेरा आ गया भाई रेंज। अब आते हैं तीसरे और इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट पे, वो क्या है, ए वाली वेलोसिटी क्या होगी। ठीक है, अब मुझे बताओ कि जब ए वेलोसिटी है तो एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इसकी दो कंपोनेंट होगी, एक अलोंग दिस, इसको हम क्या लिखेंगे we cos alpha, एक परपेंडिकुलर टू दिस, इसको क्या लिखेगा आप we sine alpha. अब हम यहां से वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइकिंग क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं क्या कि v is equal to v cos alpha i cap, that is v x plus v sine alpha j cap, that is velocity along y axis, velocity along x axis and velocity along y axis. आसानी से लिख सकते हैं। अब मुझे बताओ v cos alpha क्या आएगा, that is v x क्या आएगा, यही आएगा ना u x plus a x t.
ए एक्स क्या है आपका? जीरो, तो वी एक्स क्या आ जाएगा आपका? U x, that is u cos theta. इसको इक्वेशन वन बनाइए। अब मुझे बताओ यार वी वाई क्या आ जाएगा अगर टी के टर्म में निकालना है तो? U sine theta minus g t, ये आ जाएगा टाइम के टर्म में। अगर हाइट के टर्म में आपको निकालना हो तो कैसे निकालोगे आप? V y is equal to V y square is equal to U y square plus two A y S Y. आप लिखिए यू वाई क्या है आपका? U sine theta whole square plus two, acceleration क्या है भाई? माइनस जी, एस वाई क्या है? माइनस एच, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी U sine theta whole square plus two g h, ये आ जाएगी वैल्यू। इसको इक्वेशन थ्री बना दीजिए आप। अब मुझे बताओ फाइनल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या हो सकता है? V x square plus V y square power one by two. V x square क्या है आपका? U cos theta whole square plus V y square, यही है ना। अब मुझे बताओ वी वाई स्क्वायर क्या आएगी आपकी? अब मैं यहां से वी वाई का वैल्यू उठाता हूं, वी वाई स्क्वायर का वैल्यू, फिर क्या आता है? U cos theta whole square plus U sine theta whole square plus two g h. यहां से मुझे मिलता है भाई V square is equal to U square plus two g h, यही मिल रहा है दोस्त। इसे भी आप मार्क कर लीजिए। जो जो रिक्वायर्ड चीजें थी मेरी चार के चार हम निकाल चुके, टाइम ऑफ फ्लाइट निकाल चुके, मैक्सिमम हाइट निकाल चुके, रेंज निकाल चुके और वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइकिंग निकाल चुके, चारों चीज निकाल चुके। अब बात तो एक केस वन की थी, अब केस टू और केस थ्री में क्या करेंगे? एक चीज और, अगर आपको अल्फा निकालना रहा तो कैसे निकालोगे आप? छोटा सा रुक जाना यार। अगर आपको अल्फा निकालना रहा फाइनल वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइकिंग, तो टेन अल्फा कैसे निकालोगे? टेन अल्फा ये तो सारे के सारे जानते हो क्या, V Y upon V x, यहां से आपको टेन अल्फा की वैल्यू आसानी से आ जाएगी। अब बात आते हैं केस टू और केस थ्री को कैसे स्टडी करेंगे। केस टू को क्या करोगे भाई? सिंपल सा, जहां जहां मेरा थीटा का वैल्यू कुछ भी है, मैं अगर थीटा का वैल्यू केस टू में जीरो रख दूं तो मेरी आंसर आ जाएगी। चलिए देखते हैं, सीधा रिजल्ट ही यूज करते हैं हम लोग इसका।
आप मुझे बताते जाइएगा, ठीक है, मैं फिर से एक projectile बनाता हूं और आप मुझे बताते जाइएगा केस टू के लिए। Case two, four case, four case two. सबसे पहले केस टू में थीटा क्या हो जाएगा आपका, theta will be zero degree, यही होगा ना केस टू। ये आपका ग्राउंड रहा, ये आपका हाइट रहा, केस टू में आप यहां से थ्रो करोगे विथ वेलोसिटी you, तो थीटा आपका जीरो हो जाएगा। अगर थीटा जीरो हो जाएगा यार, तो फिर मुझे बताओ सबसे पहला टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा। टाइम ऑफ फ्लाइट आपका क्या है यार, थीटा जीरो रख दीजिए आप। थीटा जीरो रखोगे तो टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा two into U into sine zero, zero plus minus root under four U square into zero plus eight G H divided by two G. यहां से मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट क्या मिलता है, यहां से मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट मिलता है root under two H by G. ये मुझे टाइम ऑफ फ्लाइट आएगी कब, जब मेरा थीटा जीरो हो जाएगा, जब हम हॉरिजॉन्टल थ्रो करेंगे तब। पहला एकदम आसानी से निकल गया। अब आते हैं इस पे दूसरा पे। दूसरा क्या है आपका, सेकेंड क्वांटिटी क्या दी है भाई आपकी, H maximum, maximum height from ground. भाई ये तो एकदम सिंपल सा है, राइट। थीटा फिर से आप जीरो रख दीजिए, <laughs> थीटा जीरो रखोगे तो मैक्सिमम हाइट आपका एच का एच आ जाएगी। वो तो हम ऐसा भी कर सकते हैं, यहां से थ्रो किए ऊपर जा ही नहीं रही है तो मैक्सिमम हाइट तो यही रह जाएगी, तो आप फिर से वही रख दो। आप थीटा की जगह जीरो रखोगे तो आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी यार, आपकी वैल्यू आ जाएगी H maximum. H is equal to यही है ना, H plus U sine theta whole square by two G. आप रखिए theta is equal to zero, तो H max is equal to H का H plus zero square by two G, that is H maximum will be आपका एच का एच रह जाएगा। वो तो हम लोग देख के भी बता सकते हैं, वो चीजें देख के भी बता सकते हैं। तीसरा क्या, कौन सा क्वांटिटी है मेरे पास, रेंज। तो फिर मुझे बताओ रेंज इज इक्वल टू क्या होगा, यही है ना, r is equal to u cos theta into t, u cos theta into t. आप u का वैल्यू, सॉरी थीटा का वैल्यू रख दीजिए, u into T, T का वैल्यू आपके पास root under two h by g आ चुका है, तो रेंज क्या आ जाएगा आपका, u into root under two h by g, ये आ गई। फोर्थ क्वांटिटी क्या है भाई आपकी, फोर्थ भी हम लोग देख ही लेते हैं फट से। क्या फोर्थ क्वांटिटी है आपकी, velocity of striking, v। Velocity क्या आएगी बताओ, वेलोसिटी आ रही है आपकी u square plus two g h, v square is equal to u square plus two g h. भाई ये तो इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा है, तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइकिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा है, ठीक है भाई। अब इसमें tan अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, tan अल्फा, tan अल्फा फिर से v y upon v x हो जाएगी। आप फिर से वी वाई आसानी से निकाल लोगे, ये वाला इक्वेशन यूज करते हुए वी वाई निकाल लोगे, फिर आप आसानी से वी एक्स तो आपको पता ही है। ये थी केस टू के लिए। अब केस थ्री में देखते हैं, मुझे बताओ यार केस थ्री में होगा क्या, केस थ्री में चीजें क्या बदलेगी? केस थ्री में चीजें बस इतना ही बदलेगी ना कि ये जो थीटा ऊपर की ओर था अब थीटा नीचे की ओर हो जाएगा, बस यही चेंजेज आएँगे। तो केस थ्री में यहीं पे देख लेता हूं जल्दी। अब थीटा है नीचे की ओर आप थ्रो करोगे, यानी थीटा की जगह मुझे क्या लिखना है, थीटा की जगह मुझे लिखना है माइनस थीटा। थीटा की जगह क्या लिखना है भाई मुझे, माइनस थीटा। जैसे ही मैं थीटा को माइनस थीटा में कन्वर्ट कर दूं, मेरा केस थ्री आ जाएगा, माइनस थीटा, ऊपर की ओर थीटा पॉजिटिव था, नीचे की ओर नेगेटिव। अब आप लिखना चालू करिए, समझना। सबसे पहले, सबसे पहला क्या है मेरा, time of flight. Time of flight में अगर आप थीटा की जगह माइनस थीटा वैल्यू रख दोगे तो क्या आएगा, रख के देख लो। मैं सेकंड वाले केस को आपको डिलीट कर देता हूँ, इरेज कर देता हूँ, ताकि इसी एक ही बोर्ड पे हम लोग आसानी से कर सकें, क्या, ताकि करने के लिए एकदम आसान सा रहे। केस थर्ड अब देख रहे हैं हम लोग, case three, theta negative. Time of flight क्या आएगा भाई आपका, सबसे पहला टाइम ऑफ फ्लाइट, क्या आएगा बताइए? यही है ना, डायरेक्ट रिजल्ट यूज करें। Time of flight is equal to two u sine minus theta plus minus root under four u square sine square minus theta plus two g h by two g. यहां से मुझे क्या मिलेगा यार, time of flight minus two u sine theta, because sine minus theta is minus sine theta, plus minus root under four u square sine square theta plus two g h by two g. ये तो आपका टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया। सेकेंड क्या देखे थे हम लोग, एच मैक्सिमम। भाई एच मैक्सिमम तो लॉजिक है कि जहां से आप थ्रो किए वही आपका मैक्सिमम हाइट है, इसमें एच मैक्सिमम में ये चीजें वर्क नहीं करेगी। H maximum will be simple h. अरे बस समझ, क्यों एच? क्योंकि अब इससे नीचे जा रही है ना यार, ऊपर थोड़ी जा रही है, ऊपर नहीं जा रही है, तो जहां से आप थ्रो किए वही आपकी इनिशियल एच मैक्सिमम है। ठीक है दोस्त, एच मैक्सिमम तो एच रह जाएगा। तीसरा इसमें क्या है, रेंज। अब मुझे बताओ रेंज क्या रखोगे आप? Range, range is equal to क्या था आपका, u cos theta into T. अब कॉस माइनस थीटा क्या होगा आपके लिए, cos minus theta is same as cos theta. आप वैल्यू सब्स्टिट्यूट करिए, क्या आएगा, u cos theta into a वाला time of flight into T. ठीक है भाई, एक तो कि तीन क्वांटिटी आ गया केस थ्री के लिए जब मेरा थीटा निगेटिव है। अब इसमें चौथा देखते हैं, velocity of striking. Velocity of striking. अब बताओ वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइकिंग v क्या करोगे आप, v is equal to v square plus root under u square plus two g h है। ये क्या है मेरा, इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस पे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है। जो ऊपर थ्रो करने पे था अगर वेलोसिटी कांस्टेंट रखे तो वही वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइकिंग नीचे की ओर थ्रो करने पे होगा, वही velocity of striking horizontal throw करने पे होगा बाय मैग्नीट्यूड। टैन अल्फा क्या हो जाएगा दोस्त, tan alpha will be v y upon v x. ठीक है, इस केस में tan alpha v y upon v x. So यहाँ पे आप नोट करके एक दो छोटी छोटी पॉइंट लिख सकते हो, एकदम छोटा छोटा पॉइंट जो कि आपको हेल्प करेगी क्वेश्चन बनाने में। इसमें सबसे पहला पॉइंट नोट देखिए आप क्या लिखोगे, जो आज के क्लास में हम लोग सीखे, सबसे पहला पॉइंट Velocity, magnitude of velocity of a striking is independent of theta. Magnitude of velocity of a striking, striking is independent, independent of angle of projection, angle of projection and only depend on initial velocity and height, and height. आ रही है भाई बात समझ? पहला। दूसरा इसमें क्या कर सकते हैं, दूसरा क्या कर सकते हैं भाई, दूसरा बताओ, दूसरा इसमें क्या आप कंक्लूजन निकाल सकते हो? दूसरा हम निकाल सकते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट किसके लिए मैक्सिमम होगा, टाइम ऑफ फ्लाइट किसके लिए मैक्सिमम होगा अगर वेलोसिटी सेम रखे तो, जिसका एंगल पॉजिटिव होगा। Time of flight will be maximum for particle which is thrown upward with certain angle. तीसरा एक खूबसूरत सा रिजल्ट क्या है कि अपने लेवल तक उस पार्टिकल को हम, अपने लेवल तक उस पार्टिकल को हम क्या ट्रीट कर सकते हैं, particle on ground, particle on ground projectiles at the level of height h, at the level of h, मतलब जहाँ से आप पार्टिकल को थ्रो किए हो वहाँ से थ्रो करते वक्त अगर आप ऊपर की ओर थ्रो कर रहे हो तो उस लेवल तक पार्टिकल को आप क्या कंसिडर कर सकते हो कि मेरा ग्राउंड टू ग्राउंड projectile जैसा है। At the level of h if the particle is thrown obliquely in upward direction, then up to level H it will be have like a ground to ground projectile, ground to ground projectile and will follow the result also, follow their result also, and will follow their result also. मतलब यहाँ से थ्रो किए हम, इस पार्टिकल को ऐसे थ्रो किए तो at a height of h यहाँ तक, इस लेवल तक मैं इसको कंसीडर कर सकता हूँ कि मेरा ग्राउंड टू ग्राउंड projectile जैसा वर्क करेगा और उसके रिजल्ट को भी फॉलो करेगा। आज के क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में with projectile on inclined plane. Thank you.